वेटेटेंट नहीं तर ज्यादा कुछ नहीं था ज्यादा डीप जाने की ज़ोरत रही है उस पर एडिटोरियल पर आपने देखा होगा को सेक्टर और आप थोरा से मेंचेंड था यह बहुत इंपोर्टेंट हो जाते हैं वेपर्स के लिए इस बार नहीं पूछा गया इसका बेट है जाए कितना सब कुछ प्लीज सुनिएगा फिर पेज 11 पे पेम गति शक्ति के बारे में थोड़ा सा दे रहा था कली डिसकस किया है अब भी कुछ आइड करने की जूरत रही है बट उसके आगे जगे जरूर छोड़ देना आने वाले टाइम में इसके बारे में कु बिस्ने सबस्क्राइब, इसाथ बारे में। पね बेट है वह जला रहे था उसकन आगे में तो इह इं इंडिया का इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों बड़ा है बट आज भी इंडिया का इंपोर्ट एक्सपोर्ट से बहुत सारी आइटम्स होंगी जो हम इंडिया से एक्सपोर्ट करते हैं चाहिना इंपोर्ट बहुत सारी आइटम्स है जो मेजर आइटम्स है वो क्या है mechanical or electrical machinery and medical supplies ये major chunk है इसके इलावा बहुत कुछ यह होता है अगर हम बात करें textiles में तो बहुत जाएदा textiles import होती है अगर हम chemicals की बात करें तो साइट chemicals महाथ से import हो रहा है most of them तो इसलिए जाएदा उसमें जाने की जूर्थ रही है जो major suppliers, major हमारी import और export है, वो ही देखने वाली चीज़ है उसके बताल कुछ नहीं था कुछ fodder दे रहा हूँ, आप देख रहा हूँगे कल से news में थोड़ा वीड सरवार करका जब से राधना सिंची ने बोला, उसके वारे में चल रहा है थोड़ा सा हमें इस पर पॉइंट्स ले लेते हैं क्योंकि वो से तब से प्रिलिम से पूछ ले एक तो विनायक सरवार कर, जोंको वीर सरवार कर भी कहते हैं ये involved थे in the formation of Hindu Mahasabha ये president रहे थे हिंदु Mahasabha के 1937 से 43 तर, ये याद लखेगा पूने में फिर सरवार कर ने अपने भाई के साथ ही अब भारत सरवार कर ने भाई के साथ ही अब भारत सोसाइटी ये involved रहे थे स्वादेशी मुमेंट में भी और इन्होंने बाद में तिलक जी की सुराज पाटी भी जोइंग कर ली थी और उनकी जो प्रिटिरोटिक स्पीचिस थी और उनसे ब्रिटिश नराज रहते थे इसलिए ब्रिटिश ने इनकी ऐसी सी प्रिटिरोटिक स्पीचिस को और एक्टिविटीज को देखते हुए इनकी बीए डिली विट्रॉट कर ली थी ये important point है उसके बाद कुछ और points एड करते हैं इन्होंने free India society found की थी ये important है इस society क्या करती थी celebrate करती थी important dates of Indian calendar चाहे वो festivals की बात हो चाहे freedom moment, landmarks की बात हो ठीक है और Indian freedom के बारे में discussions भी करती है इनके एक book आई थी और books आई थी एक book उनमें से थी History of War of Indian Indian Independence इसमें इस रभाकर ने गुरिला वार्फेर ट्रिक्स की बात यूज की थी कि उन्होंने का था कि कैसे गुरिला वार्फेर ट्रिक्स यूज हुई थी 1857 से पॉइम में यह important कि आप से पूछ सकते है book History of the War of Indian Independence किसने लिखी थी यह important है यह book banned कर दी थी बेटेश्टिस ने इंडिया में तो नहीं आई थी मगर मेडम विकाजी कामा जो है उसके बाद इन्होंने टू नेशन थी भी बतायती हुए उनके एक book आई थी हिंदू उसमें उन्होंने टू नेशन थी थी बात की थी उन्होंने काता है हिंदूस और मुसलिम्स टू सप्रेट नेशन से यह याद अखेगा और हिंदू महासभा ने यह resolution भी पास किया था 1937 में टू नेशन थी थी यह यह एथीजम में इन्होंने champion किया था और उनका था rationality लगाओ और इन्होंने कुछ orthodox जो हिंदू बिलीव्स थे उनको भी वो नकारते थे जैसे cow worship और यह सब यह important है क्योंकि हम लोग इंको ऐसा हिंदित की तरह जानते है ना तो हम अगर ऐसी statement आते cow worship या ऐसा orthodox Hindu beliefs तो आपको लगेगा कि नहीं यह तो मानते होंगे ज़रूर नहीं वो disapprove करते थे इस चीज़ को और इंको 50 साल के लिए काला पानी की सजा भी हुई थी 1911 में ट्रांस्पोर्ट कर दिया था इंडम अनिको बार में उस बद क्लिमेंसी प्लीज वेरा चली थी इंको फिर छोड़ दिया गया थे याद रखना कि बतब यह नहीं कि 50 साल के डाली दो बहीं रहे थे यह खिल के इता है इसे जादा पूछ नहीं तो गजाया था था ढाता हिए यह नहीं तो है था सटकर थे ऐसे हैं कि इली